रूम इनकी सर्विस रूम हमरा
नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड के भाईजान salman khan, जो अपने आप को खुद को भाईजान कहते हैं और पूरे एक अपने आप के बारे में पता नहीं ऐसा एक बड़ा ही माहौल बना रखे हैं कि उनसे बड़ा कोई भाई नहीं है।
भैया मैंने जिंदगी में कभी भवरा मैंने नहीं बता रहा हूँ मैं तो इसलिए मैं आपको आपके लिए कर रहा हूँ।
परंतु अब जो खबर आ रही है उसके मुताबिक ये भाईजान नहीं, ये एक धोखेबाज व्यक्ति हैं और इनकी धोखाधड़ी सामने आई है।
मैं कहीं नहीं रहा
इन्होंने अपनी बहन के साथ मिलकर के तीन करोड़ रुपए का धोखा किया है और चंडीगढ़ के कारोबारी से इसने तीन करोड़ रुपया ठग लिया है और इनके ऊपर पुलिस में एफआईआर दर्ज कर दिया गया है। तो आइए मैं विस्तार से आपको आज बताता हूँ इनके बारे में। और जो एफआईआर दर्ज की गई है उसमें ये लिखा गया है, ये बताया गया है कि salman khan और उसकी बहन अलवीरा खान ने और उसकी कंपनी बीइंग ह्यूमन के सीईओ, इन सब के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई है और इसने तीन करोड़ रुपए ठग लिए हैं। ये salman khan जो कि अपने आप को बहुत बड़ा बादशाह बताता है, अपने आप को भाईजान बताता है, अब ये फ्रॉड है। जैसा कि हमें पहले से ही पता था कि ये इंसान है कौन। और ये जो खबर जो आ रही है उसके मुताबिक चंडीगढ़ के मनी माजरा में उसने तीन करोड़ रुपए की लागत से शोरूम खुलवाया, बाद में पैसे ले लिए और कोई भी सामान भेजे नहीं और ना कंपनी के तरफ से कोई जवाब आता है। जब उनसे मांगा जाता है उनके पैसे और सामान के लिए बात की जाती है तो वो कोई जवाब नहीं देते हैं और तीन करोड़ रुपया लेकर के बैठे हुए हैं। थक हार कर थक हार करके अरुण गुप्ता जो कि बिजनेसमैन है, जो कि चंडीगढ़ में शोरूम खोले थे बीइंग ह्यूमन का, तो उन्होंने फाइनली पुलिस में एक कंप्लेन दर्ज कराई है। और अरुण गुप्ता ने यह शोरूम दो हज़ार अठारह में खोला था। पुलिस को शिकायत दी गई, उसमें यह बताया गया कि salman khan का बिग बॉस का वो वीडियो भी है जिसमें सलमान खुद कह रहा है कि चंडीगढ़ में उसने बीइंग ह्यूमन ज्वेलरी का शोरूम खोला है और उसने अपने परिवार के साथ salman khan की तस्वीरें भी दिखाई है। सलमान के भरोसे पर ही उसने इतनी भारी भरकम इन्वेस्टमेंट किया इस बिजनेस में, परंतु salman khan ने धोखा दिया और salman khan ने तीन करोड़ रुपया उसके रख लिए। अब फाइनली उस बिजनेसमैन ने पुलिस में एफआईआर दर्ज कराई है और, और इस मामले में चंडीगढ़ पुलिस ने सम्मन जारी किया है। चंडीगढ़ सिटी एसपी पुलिस केतन बंसल ने बताया कि salman khan, उनकी बहन अलवीरा खान सहित बीइंग ह्यूमन और ज्वेलरी प्राइवेट लिमिटेड के अधिकारियों को सम्मन भेजे और उन्हें तेरह जुलाई तक पेश होने को कहा गया है। अगर पुलिस संतुष्ट नहीं होती है तो आगे कार्रवाई की जाएगी। हो, हो सकता है कि salman khan की गिरफ्तारी भी होगी अगर वो पैसे वापस नहीं करते हैं या वो पेश नहीं होते हैं। ये वो भाईजान हैं जिनके बारे में पूरे बॉलीवुड के अंदर ये लोग अपने आप को ऐसा स्थापित कर चुके हैं कि इनको देख करके आज के यंग जनरेशन अपने आप को ढालती है। इनके विचार, इनके जो स्टाइल्स होते हैं, इनके जो, जो भी होता है, परंतु जिस प्रकार से अब इस बॉलीवुड के जितने भी माफिया, गुंडे, बदमाश तत्व हैं, उन सब की जो ये कारस्तानियाँ हैं जो सामने आ रही है, उससे कहीं ना कहीं इन सब ने ऐसा एक माहौल बना रखा है कि बॉलीवुड के अंदर जो गंदगी है उसके खिलाफ और उसके जो चीज़ें सामने आ रही है, जो कि सुशांत केस से लेकर के एनसीबी के एक्टिविटी से लेकर हर जगह हमें देखने को मिलता है कि ये लोग किस कदर तक गिरे हुए हैं और पैसे के नाम पे कैसे देश के युवा पीढ़ी के साथ गंदा खिलवाड़ कर रहे हैं। और अब जो इनकी नीयत जो सामने आई है कि तीन करोड़ रुपया इन्होंने ठग लिया और कोई रिप्लाई नहीं देना, न सामान भेजना, और एक बहुत ही बड़ा एक ये आ, कदम हो गया है कि एफआईआर हुआ है इनके खिलाफ, और वो भी ऐसा एफआईआर है जो कि पैसे की धोखाधड़ी का है, और पैसे के धोखाधड़ी एक बहुत ही बड़ा एक मामला है। और इस मामले में पुलिस ने, चंडीगढ़ पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बहुत ही जल्दी अब इनको सम्मन जारी कर दिया है कि ये वापस ये जल्दी आकर के पुलिस में जवाब दें। अगर पुलिस में जवाब नहीं देते हैं तो इनके ऊपर गिरफ्तारी की वारंट भी निकल सकता है। तो आपको पता ही है कि salman khan जो कि सुशांत सिंह राजपूत केस में सुशांत सिंह का मजाक उड़ाए थे और सुशांत सिंह के बारे में इनके जो गलतफहमियां हैं वो भी चीज़ें इन्होंने हम सब ने देखा है। और इन सब के ऊपर जो भी बॉलीवुड के अंदर इन लोगों के ऊपर इतना विश्वास आज के समय में लोग कर रहे हैं, लेकिन ये धोखाधड़ी ये और इनके बहन दोनों ने मिल कर के लगाया और बिजनेस के नाम पे पैसे इकट्ठा कर लिए, और जबकि शोरूम भी खुलवाया और सामान नहीं दिया। और लेकिन अगर सामान नहीं दे रहे हैं तो पैसे वापस करना चाहिए था, परंतु न तो ये पैसे वापस कर रहे हैं। और ये मामला कोई आज का नहीं है, सन 2018 का है, यानी कि लगभग तीन साल से ज़्यादा मामले को हो गए। और पैसे लेकर के चुपचाप हो जाना, वेबसाइट पे कोई रिप्लाई नहीं देना, कहीं पे कुछ नहीं करना, और, और दूसरा ये कहना कि मैं खुद, खुद आ, उनका शोरूम है चंडीगढ़ में, यानी कि एक्सेप्ट भी वो कर रहे हैं वीडियो में कि हाँ उनका, उनका शोरूम है, परंतु आ, दूसरी तरफ सामान नहीं देना और पैसे रख लेना, ये दोनों रूप है उनका। और ये वही व्यक्ति है जिसने सात व्यक्तियों को जिंदा मार करके और ख़ुद अपने आप को दिखा दिया कि नहीं हमने कुछ नहीं किया। तो ये वो लोग हैं, इन सबको सबक सिखाने की ज़रूरत है और बॉलीवुड माफियाओं के ख़िलाफ़ सबको एकजुट होने की ज़रूरत है, क्योंकि इस बॉलीवुड के अंदर इन सब ने मिल कर के ऐसी दादागिरी और माफियागिरी और गुंडागर्दी बना रखी है जिसको लेकर के आज के युवा पीढ़ी को एकजुट होने की ज़रूरत है। और सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के मामले के बाद इन सब बॉलीवुड माफियाओं के खिलाफ जो एक पूरे देश में एक माहौल बन पड़ा है, एक देश में एक जो माहौल है उसको आगे लेकर के चलने की ज़रूरत है, क्योंकि इन्हीं के बदौलत आज देश इतनी बदनाम हो रहा है और इससे गुंडागर्दी और बदमाश तत्व बाहर निकल करके सामने आ रहे हैं। तो चलिए, अगर आपने हमारे इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब किया और अगले वीडियो में और अपडेट दूंगा। जय हिंद, जय भारत।